नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं अब की बार किसकी सरकार। 543 सीटों का opinion poll कल होने वाला है लोकसभा चुनावों की तारीखों का ऐलान, और उससे ठीक पहले आज क्या कहता है देश का मूड आपके सामने रख रहे हैं। 90 लोकसभा सीटों का opinion poll हम आपके सामने रख चुके हैं, जिसमें से एनडीए 77 सीटें जीत सकती है, ऐसा हमारा opinion poll बता रहा है। और इंडिया के खाते में, यानी इस गठबंधन के खाते में 12 सीटें जाती हुई नजर आ रही हैं। कल लोकसभा चुनावों का ऐलान होना है। मोदी लगातार दौरे कर रहे हैं, साउथ पर मोदी की निगाहें टिकी हुई हैं, तो वहीं दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन में कैसा होगा सीट शेयरिंग का फॉर्मूला, अभी इसी को लेकर माथापच्ची चल रही है। एक तरफ बीजेपी दो सौ सड़सठ उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर चुकी है, तो दो लिस्ट कांग्रेस की भी सामने आ चुकी है। अब आगे आइए आपको गुजरात का हाल बता देते हैं, जिसमें 26 लोकसभा की सीटें हैं और इस बार opinion poll क्या कह रहा है। opinion poll देखिए आपके सामने खुलने जा रहा है। 26 की 26 सीटें इस बार भी भारतीय जनता पार्टी के खाते में क्या जाएंगी, तो हर जगह आपको सिर्फ भगवा रंग नजर आ रहा होगा, यानी कि भारतीय जनता पार्टी का रंग नजर आ रहा होगा। 26 की 26 सीटें भी इस बार भारतीय जनता पार्टी जीत सकती है। आपको यहां यह भी जानकारी दे दें कि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस का गठबंधन है। दो सीटें हैं जो कांग्रेस ने आम आदमी पार्टी के लिए छोड़ी हैं, भरूच और भावनगर। इन दो सीटों का हाल भी फिलहाल ये बता रहा है कि यहां भारतीय जनता पार्टी ही जीतेगी। आपको बताएं 26 में से 22 सीटों पर बीजेपी ने अपने उम्मीदवारों का भी ऐलान कर दिया है। सात उम्मीदवार अभी तक कांग्रेस की तरफ से अपने चुनावी मैदान में उतारे गए हैं। अभी बाकी सीटों पर कांग्रेस की माथापच्ची जारी है, लेकिन फिलहाल ये 26 सीटों का opinion poll ये बता रहा है कि भारतीय जनता पार्टी को गुजरात में कोई मुश्किल नहीं है। यहां तो ये देखना दिलचस्प होगा कि जीत का मार्जिन कितना होता है, इस बार वोट शेयर बीजेपी का गुजरात में कितना होता है। गठबंधन जरूर बना है आम आदमी पार्टी का और कांग्रेस का, लेकिन इस गठबंधन का कोई असर होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। मेरे साथ दो सहयोगी इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं, समीर चौगांवकर हैं और हमारे सहयोगी निर्णय कपूर भी इस वक्त हमारे साथ बने हुए हैं। निर्णय, सबसे पहले आपके पास आऊंगी। इस बार तो गठबंधन है आम आदमी पार्टी का और कांग्रेस का। आम आदमी पार्टी ने नुकसान पहुंचाया था कांग्रेस को विधानसभा के चुनावों में, इस बार ये गठबंधन भी कोई कमाल करता हुआ नजर आ नहीं रहा है।
हाँ, इनफैक्ट ये गठबंधन प्राची हुआ इसीलिए था क्योंकि जिस प्रकार से विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को शिकस्त मिली, करीब 55 सीटें ऐसी थी जहां पे आम आदमी पार्टी की वजह से सीधे सीधे कांग्रेस हारती हुई नजर आई। जो परिणाम हमने देखे उसमें जो वोट डिफरेंस था बीजेपी और कांग्रेस के बीच में, उससे ज़्यादा वोट आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट को मिले थे और इसीलिए शायद कांग्रेस इस बार पहली बार गुजरात के अंदर दो सीटें ऐसी हैं जिन पर अपने सिंबल पे चुनाव नहीं लड़ पाएगी। जब से लोकसभा चुनाव हो रहे हैं तब से पहली बार, और गठबंधन के लिए तैयार हो गई। ये सोच के कि अगर दोनों पार्टीज एक साथ मिल जाती हैं तो कुछ सीटें ऐसी हैं जहां पे बीजेपी के लिए चुनौती खड़ी की जा सकती है। ये ये कांग्रेस का कैलकुलेशन है और आम आदमी पार्टी को भी ये लगता है कि गुजरात में भरूच एक ऐसी सीट है जहां पे वो अपना प्रभाव डाल सकती है, जहां पे जहां से उसे शायद खाता खोलने की एक उम्मीद भी है। और आपने देखा होगा आज केजरीवाल ने आ, दिल्ली के बाहर गुजरात से ही अपना प्रचार सबसे पहले करना मुनासिब समझा, गुजरात पहुंचे हैं, वहां से आज अपना प्रचार शुरू कर रहे हैं। आ, कहीं ना कहीं एक ब्रेव फेस जो है वो रखने की कोशिश ज़रूर की जा रही है, लेकिन जिस प्रकार का माहौल है गुजरात में, इतनी कंफर्टेबल सिचुएशन में किसी भी लोकसभा चुनाव में बीजेपी हमें इससे पहले नहीं दिखी। जब आप देखिए एक 2022 के चुनाव का इतना स्ट्रॉन्ग, इतना थंपिंग मेजॉरिटी के साथ जो जीते थे, इतना स्ट्रॉन्ग मेजॉरिटी वाला परिणाम के साथ वो उतर रहे हैं और साथ में नरेंद्र मोदी का चेहरा। मैं आपको इसलिए ये बात बता रहा हूँ क्योंकि 2017 में जब कांग्रेस काफ़ी अच्छी पोजीशन में थी और बड़ी अच्छी फाइट दे सकती थी आगे चल के बीजेपी को, उस वक्त भी 2017 के विधानसभा चुनाव में भले ही वोटर ने बेरुखी दिखाई बीजेपी की तरफ थोड़ी, हालांकि बीजेपी सरकार बना ली बीजेपी ने, लेकिन तब भी वोटर तो यही कहता था कि 19 में हम नरेंद्र मोदी को ही वोट देंगे।
हम्म। हम्म।
तो जब, और अभी भी हम ये देख रहे हैं कि नरेंद्र मोदी के प्रति जो वोटर का रुझान है गुजरात के खास तौर पे, वो ज़रा भी कम नहीं हुआ है, उल्टा इलेक्शन दर इलेक्शन वो बढ़ता ही जा रहा है। तो ऐसे में ठीक है दोनों साथ में आए हैं, एक मॉरल सपोर्ट रहेगा दोनों पार्टीज़ को एक दूसरे का, लेकिन ये लगता नहीं है कि किसी सीट पे हरा पाएंगे। हाँ, चुनौती जरूर दे सकते हैं कुछ सीटों पे। मीनाक्षी,
अब किन सीटों पर चुनौती देंगे निर्णय आपसे समझूंगी, लेकिन बात हम अगर कांग्रेस की करें यहाँ पर समीर जी, तो कांग्रेस के तो अपने लोग उन्हें छोड़कर जा रहे हैं। अर्जुन मोढवाडिया जैसा बड़ा चेहरा अगर कांग्रेस को छोड़कर चुनावों से एन पहले भारतीय जनता पार्टी में शामिल होगा तो कार्यकर्ताओं का मोराल डाउन तो होगा ही, और वो रिफ्लेक्शन नजर आ रहा है हमें ओपिनियन पोल में।
बिल्कुल बिल्कुल, और सिर्फ अर्जुन मोढवाडिया नहीं गए, आप देखिए कार्यकारी अध्यक्ष भी कांग्रेस के जो है गुजरात के, उन्होंने भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर ली और दो और एमएलए चले गए, मतलब सत्रह एमएलए थे कांग्रेस के वहां पर और अब पंद्रह एमएलए वहां पर कांग्रेस के बचे हैं। तो मुझे लग रहा है कि कांग्रेस बहुत ज्यादा गुजरात के अंदर कमजोर हो चुकी है और आम आदमी पार्टी अभी वहां पर अपने पैर जम बिठा रही है। लेकिन आप देखेंगे कि पांच सीटें आम आदमी पार्टी को मिली थी और बारह परसेंट वोट बैंक मिला था। कांग्रेस और आम आदमी पार्टी मिलकर भी भारतीय जनता पार्टी को गुजरात की छब्बीस सीटों पर हराने की स्थिति में नहीं है। मुझे लगता है कि छब्बीस की छब्बीस सीटें भारतीय जनता पार्टी इस बार फिर जीतेगी। हाँ, कुछ सीट पर यह हो सकता है कि इसके कारण जो मार्जिन है भारतीय जनता पार्टी के जीत का, जो लाखों में होता था, वो घटकर कुछ एक से डेढ़ लाख का हो सकता है। लेकिन छब्बीस सीटें में से कोई सीट भारतीय जनता पार्टी हार जाए, मुझे इसकी संभावना कम नजर आती है। प्रधानमंत्री मोदी की लोकप्रियता बहुत वहां पर बनी हुई है, मुख्यमंत्री वहां के सबसे लोकप्रिय रहे, अमित शाह जी का संगठन वहां पर रहा है और अब तो राष्ट्रीय अध्यक्ष भी राज्यसभा गुजरात से ही है। तो मुझे लग रहा है कि गुजरात के अंदर अमित शाह और मोदी जी की जो लोकप्रियता और संगठन है वहां पर किसी भी स्थिति में भारतीय जनता पार्टी वहां सीट नहीं आ रही है। एक आध सीट पर भारतीय जनता पार्टी पचास हजार वोट से भी जीतती है तो वो भी एक आश्चर्य होगा कि इतने कम वोट से भारतीय जनता पार्टी कैसे जीती है।
देखिए, जो नजर है वो मार्जिन पर गुजरात में रहने वाली है कि आखिर कितना मार्जिन होगा, कितना वोट शेयर होगा जो भारतीय जनता पार्टी अपने हिस्से में डालेगी, क्योंकि फिलहाल कोई मुश्किल गुजरात में होती हुई नजर आ नहीं रही है। अब आइए आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं साउथ के राज्यों की, जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का खास फोकस इस बार नजर आ रहा है। सबसे पहले बात कर्नाटक की करते हैं, जो सबसे ज्यादा मुफीद रहा था 2019 के लोकसभा चुनावों में। कर्नाटक में 28 लोकसभा की सीटें हैं, बीजेपी 22 सीटें यहां पर जीतती हुई नजर आ रही है, कांग्रेस 4 सीटें जीत सकती है और जेडीएस 2 सीटें जीत सकती है। देखिए, विधानसभा चुनावों में एक जबरदस्त झटका बीजेपी को कर्नाटक में लगा था, कांग्रेस की सरकार बनी, लेकिन इसका रिफ्लेक्शन बहुत ज्यादा होता हुआ नजर आ नहीं रहा है। अगर कर्नाटक के आप लोकसभा चुनावों की तरफ जाएंगे, यानी जो वोटर है कर्नाटक का, जब केंद्रीय चुनाव की बारी आएगी, जब केंद्र में चेहरा चुनने की बात आएगी, तो कर्नाटक में एक बार फिर जो विश्वास है वो मोदी पर जताता हुआ वोटर नजर आ रहा है, क्योंकि 22 सीटें बीजेपी को मिल सकती हैं, कांग्रेस सिर्फ 4 सीटें जीत सकती है और जेडीएस की अगर हम बात करें वो 2 सीटें जीत सकती है। जेडीएस अब बीजेपी के साथ आ चुकी है, तो एनडीए का अगर आप यहां पर शेयर देखेंगे, एनडीए की अगर सीटें देखेंगे तो ये 24 हो सकती हैं, लेकिन बीजेपी अपने दम पर यहां 22 सीटें जीत सकती है। यानी कर्नाटक में विधानसभा चुनाव का कोई असर पड़ेगा ऐसा कम से कम ओपिनियन पोल तो बता नहीं रहा है। कर्नाटक सबसे बड़ा ऐसा राज्य है साउथ का समीर जी, जहां से बीजेपी को बहुत उम्मीदें रहती हैं और 2019 में सीटें भी अच्छी खासी पाई थी। बहुत ज्यादा नुकसान बीजेपी को हो नहीं रहा, बेशक राज्य में कांग्रेस की सरकार क्यों ना हो।
निश्चित रूप से कर्नाटक अगर साउथ के राज्यों की अगर बात करेंगे तो कर्नाटक ऐसा राज्य जहां जहां भारतीय जनता पार्टी हमेशा मजबूत रही है और पहली बार कर्नाटक में ही भारतीय जनता पार्टी ने साउथ में अपनी सरकार बनाई थी। तो संगठन वहां भारतीय जनता का पार्टी का बहुत मजबूत है। लिंगायत वोट बैंक येदियुरप्पा के कारण भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़ा हुआ है और अब वोकलिंगा भी जेडीएस के कारण भारतीय जनता पार्टी के साथ कितना वोट करता है देखना होगा। प्रधानमंत्री मोदी की भी वहां बहुत लोकप्रियता है। भले ही कर्नाटक विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी हार गई हो और कांग्रेस सरकार बना ली हो, लोकसभा चुनाव में वहां के जो वोटर्स है भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री मोदी की लोकप्रियता को देखते हुए वोट करेंगे। और मुझे लग रहा है कि जेडीएस से गठबंधन से आने के बाद जरूर भारतीय जनता पार्टी को भी इसका फायदा होगा। अभी एक जो भारतीय जनता पार्टी ने अपने 10 उम्मीदवार शायद उम्मीदवार वहां घोषित कर दिए हैं कर्नाटका के अंदर, मुझे लग रहा है उसमें से एक जो बेंगलोर ग्रामीण की सीट है जहां से कांग्रेस के सांसद चुने गए थे, जो कांग्रेस के उप मुख्य उप मुख्यमंत्री कर्नाटक के डीके शिवकुमार, उनके भाई वहां से सांसद है, उसके खिलाफ देवगौड़ा के जो दामाद है मंजूनाथ, वहां उनको टिकट दिया गया है। मतलब वो भारतीय जनता पार्टी के सिंबल पर बेंगलोर ग्रामीण से लड़ने वाले हैं, तो वहां पर भी एक अच्छी फाइट देखने को मिल सकती है। तो मुझे लग रहा है जेडीएस के आने के बाद और भारतीय जनता पार्टी का जिस हिसाब से वहाँ संगठन है, भारतीय जनता पार्टी वहाँ बेहतर प्रदर्शन करेगी। और मुझे लग रहा है जो बाईस सीटें दिख रही है इसमें एक और दो सीटें अभी और बढ़ सकती है चुनाव चुनाव के आने तक।
इस बार बदलाव बीजेपी ने क्या किया है? दो जो विधानसभा के चुनाव बीते उसमें बीजेपी को काफी नुकसान का सामना करना पड़ा। एक करप्शन का मुद्दा जो वहां उठाया गया कांग्रेस की तरफ से, वो मुद्दा काम आया और विधानसभा के चुनावों में बीजेपी को पूरी हार का सामना करना पड़ा। इस बार कोई चेंजेस क्या भारतीय जनता पार्टी ने किए हैं जिससे रिफ्लेक्शन हमें नजर आ रहा है समीर जी कि इतनी सीटें, बाईस सीटें बीजेपी जीत सकती है?
देखिए, एक तो मुझे लगता है कि येदियुरप्पा के बेटे को वहां पर प्रदेश अध्यक्ष बना दिया है भारतीय जनता पार्टी ने, वो एक बड़ा पॉजिटिव वहां पर मैसेज गया लिंगायत समुदाय के अंदर। उस समय लिंगायत समुदाय ने भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत ज़्यादा वोट नहीं किया था और मुझे लग रहा है उस समय जेडीएस भी भारतीय जनता पार्टी के साथ नहीं थी। अब जेडीएस के जुड़ने जुड़ने के बाद भारतीय जनता पार्टी का फायदा होगा। और विधानसभा चुनाव वैसे भी स्थानीय नेतृत्व के नाम पर लड़े जाते हैं। उस समय जो बसवराज बोम्मई मुख्यमंत्री थे, उनके शायद मुझे लगता है उस समय जो करप्शन का आरोप लगा था उसके मंत्रिमंडल के ऊपर, वह भारतीय जनता पार्टी का स्थानीय संगठन, और उस समय येदियुरप्पा भी बहुत ज़्यादा सक्रिय नहीं थे। हालांकि चुनाव प्रचार अभियान की कमान उन्हें दी गई थी। जगदीश शेट्टार नाराज हो गए थे, जो पूर्व मुख्यमंत्री थे वो कांग्रेस में चले गए थे, हालांकि वो विधानसभा चुनाव आ गए, फिर भारतीय कांग्रेस ने एमएलसी बना दिया, अब वो वापस भारतीय जनता पार्टी में लौटकर आ चुके हैं। तो मुझे लग रहा है कि विधानसभा चुनाव में स्थानीय जो गुटबाजी थी और जो सरकार की अलोकप्रियता थी, उसके कारण भारतीय जनता पार्टी को विधानसभा चुनाव में हार का सामना करना पड़ा। लेकिन लोकसभा चुनाव ये प्रधानमंत्री मोदी की लोकप्रियता पे हो रहा है और कर्नाटका में प्रधानमंत्री मोदी की लोकप्रियता बहुत स्ट्रांग है। और जिस हिसाब से भारतीय जनता पार्टी ने टिकट बांटे, कई सांसदों के टिकट काटे हैं, कुछ लोगों की सीट बदल दिए। जैसे बेंगलोर में अगर आप देखेंगे तो सदानंद गौड़ा जो एक केंद्रीय मंत्री रहे हैं, पूर्व मुख्यमंत्री रहे, उनका टिकट भारतीय जनता पार्टी ने काट दिया, जो बेंगलोर उत्तर, उत्तर से आते हैं, नॉर्थ से सांसद आते हैं। तो टिकट डिस्ट्रीब्यूशन में भारतीय जनता पार्टी ने इस बात का विशेष ध्यान रखा है कि प्रदेश में हमारी सरकार नहीं है और हमें वहां बेहतर प्रदर्शन करना है। मुझे लग रहा है प्रधानमंत्री मोदी की लोकप्रियता संगठन के दम पर और जिस हिसाब से वहां संगठन अब एक्टिव हो चुका है, भारतीय जनता पार्टी वहां 28 में से मुझे लग रहा है 25 सीटें जीतने की स्थिति में फिर पहुंचेगी।
अब देखिए 144 सीटें 543 में से जिसका opinion poll हमने खोल दिया है और opinion poll ये बता रहा है कि 144 सीटों में से 127 सीटें एनडीए जीत सकता है। इंडिया गठबंधन अभी बहुत पीछे है, सिर्फ 16 सीटें यहां इंडिया गठबंधन जीतता हुआ नजर आ रहा है। यानी अभी एनडीए की जो बढ़त है वो बहुत ज्यादा है और अभी साउथ के राज्य हम धीरे धीरे करके खोलेंगे। पहले बात हमने कर्नाटक की की है, अभी ये जो आंकड़ा हम दिखा रहे हैं, निर्णय कमेंट इस पर आपका जरूर चाहूंगी। 144 में से अभी जिस तरीके की स्थिति है कि 127 एनडीए जीत रहा है, यानी जो टारगेट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सेट किया है 370 जीतने का, आपको लगता है कि वो अचीव कर सकती है बीजेपी?
देखिए, बिल्कुल अचीव कर सकती है या नहीं, ये इस बात पर डिपेंड करेगा कि बीजेपी साउथ में किस प्रकार से अपना प्रदर्शन करती है इस बार। और जिस प्रकार से आपने कर्नाटका का जो आंकड़े दिखाए हैं और काफ़ी प्रॉमिसिंग जो वो आंकड़े नज़र आ रहे हैं, और कर्नाटका वैसे भी बीजेपी का एक स्ट्रांग होल्ड रहा है बरसों से, लेकिन बाकी के जो राज्य हैं वहाँ पे भी जिस प्रकार से बीजेपी कैंपेन करती हुई नज़र आ रही है, जिस प्रकार से अपना प्रदर्शन करती हुई नज़र आ रही है, लगातार आप देखिए प्रधानमंत्री के जो दौरे हैं पिछले दिनों में वो काफ़ी बड़े हैं। अभी भी आप देखिए अगले तीन दिनों तक वो वहीं पे कैंप कर रहे हैं साउथ के राज्यों में। तो पूरा फोकस जो है बीजेपी का साउथ के बेल्ट पे है और उसका एक सबसे बड़ा रीज़न ये है कि जो आंकड़ा हम क्लेम कर रहे हैं वो कि 370 के ऊपर सीटें लानी है, वो तभी संभव हो पाएगा जब साउथ से सीटें बीजेपी ज़्यादा से ज़्यादा जीत पाए।
हम्म।
और इसीलिए आप देखिए सारा प्रयास, सारा फोकस जो है वो भी उसी तरफ हो रहा है।
साउथ के राज्यों पर है। साउथ के राज्यों की हम बात करेंगे आगे, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दौरे कर रहे हैं, उन जगहों पर क्या फर्क पड़ रहा है, ओपिनियन पोल क्या बता रहा है। लेकिन आइए उससे पहले छत्तीसगढ़ की बात कर लेते हैं। छत्तीसगढ़ का विधानसभा का चुनाव भी इस बार काफी दिलचस्प रहा था। कुल 11 सीटें हैं और 2019 में बीजेपी ने 9 सीटों पर कमल खिलाया था। इस बार बीजेपी एक सीट और अपने खाते में जोड़ रही है, यानी एक सीट और प्लस बीजेपी को हो रही है। ग्यारह में से दस सीटें भारतीय जनता पार्टी यहां पर जीत सकती है, ओपिनियन पोल ये बता रहा है। और कांग्रेस यहां सिर्फ एक सीट जीत सकती है, यानी कांग्रेस लूज करती हुई नजर आ रही है अपनी 2019 के मुताबिक सीटों को अगर आप देखेंगे। और छत्तीसगढ़ में बीजेपी 10 सीटों पर जीत दर्ज करती हुई नजर आ रही है। अभी तक का ओपिनियन पोल ये बता रहा है कि छत्तीसगढ़ की 11 सीटों में से 9 पर 2019 में बीजेपी ने कमल खिलाया था और इस बार बीजेपी 10 सीटें जीत सकती है। छत्तीसगढ़ का चुनाव जो कि पूरी तरीके से भ्रष्टाचार पर आकर भारतीय जनता पार्टी ने लड़ा था, विधानसभा का चुनाव जिसमें बीजेपी को अच्छी जीत हासिल हुई थी, बीजेपी की सरकार बनी और उसके तुरंत बाद जो लोकसभा चुनाव हो रहे हैं वो लोकसभा चुनाव में रिफ्लेक्शन ये नजर आ रहा है कि बीजेपी 9 पहले जीती थी 2019 में, अब एक सीट का इजाफा कर रही है। यहां पर भी टिकटों का वितरण हो चुका है। जो मौजूदा मंत्री हैं सरकार में बृजमोहन अग्रवाल, उन्हें भी टिकट देकर चुनावी मैदान में उतारा गया है। ये एक्सपेरिमेंट करने से समीर जी बीजेपी चूकती नहीं है और उसका रिफ्लेक्शन छत्तीसगढ़ में भी देखने को मिल रहा है।
निश्चित रूप से देखिए, भारतीय जनता पार्टी जब पिछला चुनाव जो छत्तीसगढ़ में हार गई थी और बहुत बुरी तरीके से हारी थी, सिर्फ पंद्रह विधानसभा सीटें जीती थी रमन सिंह के नेतृत्व में, तो उस समय भारतीय जनता पार्टी को लग रहा था कि अब छत्तीसगढ़ बहुत मुश्किल होने वाला, लेकिन लगातार वहां पर संगठन ने जिस हिसाब से काम किया, अमित शाह ने खुद वहां पर ध्यान दिया और मुझे लग रहा है कि जो पाँच साल कांग्रेस की सरकार का के खिलाफ जो एंटी इनकम्बेंसी थी उसे बहुत बेहतर तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने वहां बुनाया और फिर अपनी सरकार वहां बनाई, बहुत अच्छे मेजोरिटी के साथ सरकार बनाई। नया मुख्यमंत्री दिया वहां, रमन सिंह को रिपीट नहीं किया, नए मुख्यमंत्री लेके आए, कैबिनेट में अच्छे चेहरे लेकर आए और प्रधानमंत्री मोदी ने वहां जिस हिसाब से लगातार ध्यान दिया संगठन को लेकर भाई, और फिर जो महातारी योजना जहां भारतीय जनता पार्टी वहां लेकर आई थी चुनाव के समय, वह भारतीय जनता पार्टी के फेवर में रही है। कांग्रेस दो सीटें जीती थी वहां से, उनके जो प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैज जीते थे और चरणदास महंत की पत्नी ने एक बस्तर की सीट वहां से जीत दर्ज की थी। बाकी नौ सीटें भारतीय जनता पार्टी ने वहां लोकसभा चुनाव में जीती थी। मुझे लग रहा है इस बार भारतीय जनता पार्टी वहां ग्यारह सीटें की ग्यारह सीटें जीतेगी। हालांकि सर्वे दिखा रहा है कि एक सीट कांग्रेस जीत रही है। मुझे लग रहा है इस बार वहां पर दीपक बैज जो कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष है वह भी चुनाव हारेंगे और चरणदास महंत की पत्नी भी वहां पर चुनाव हारने जा रही है बस्तर की सीट। ग्यारह सीट भारतीय जनता पार्टी इस बार छत्तीसगढ़ में जीत सकती है, मुझे इसमें कोई आश्चर्य नहीं है।